खबर है cm hemant soren बोले, अंग्रेजों के सामने नहीं टेके घुटने, कोरोना से भी पार पा लेंगे। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा है कि लॉकडाउन में सरकार दो मोर्चों पर लड़ रही है, पहला संक्रमण एवं दूसरा भूख और गरीबी। सीएम ने कहा कि अपने सीमित संसाधनों के बावजूद पूरी शक्ति से लड़ रहे हैं और कुछ में सफलता भी मिल रही है। संक्रमण रोकने के लिए हम जांच केंद्रों की संख्या बढ़ा रहे हैं। हम अब रैपिड टेस्ट किट एवं पूल टेस्टिंग के माध्यम से और भी तेजी से बड़ी संख्या में जांच करेंगे। सबसे बड़ी खुशी की बात यह है कि कोरोना पॉजिटिव लोग अब तेजी से संक्रमण मुक्त हो रहे हैं। मुख्यमंत्री ने कहा कि भूख के विरुद्ध मुख्यमंत्री दीदी किचन, पुलिस थानों में सामुदायिक रसोई, मुख्यमंत्री किचन के मॉडल को पूरे देश में सराहा जा रहा है। सबसे बड़ी बात यह है कि लॉकडाउन में कोई भी झारखंडी आज भूखा नहीं सो रहा है। मुख्यमंत्री ने कहा कि मैं राज्यवासियों को विश्वास दिलाता हूं कि हर एक झारखंडी, चाहे वह अन्य राज्यों में फंसे मजदूर, छात्र, कामगार या फिर व्यवसायी हो, उन तक मदद जरूर पहुंचेगी। खबर है पूरे राज्य में पान मसाला, खैनी, हुक्का सहित सभी तंबाकू उत्पादों की बिक्री पर प्रतिबंध। कोरोना वायरस के फैलाव को रोकने के लिए झारखंड सरकार ने बुधवार को कड़ा कदम उठाते हुए पूरे राज्य में पान मसाला, तंबाकू, बीड़ी व सिगरेट के उपयोग पर पूरी तरह प्रतिबंध लगा दिया है। पान मसाला खाकर जहां तहां थूकने वालों पर सख्त निगरानी रखने और पकड़े जाने पर ऐसे लोगों को सीधा जेल भेजने का निर्देश दिया गया है। स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण विभाग के प्रधान सचिव डॉक्टर नितिन मदन कुलकर्णी ने एक आदेश जारी करते हुए पूरे राज्य में इस नियम को सख्ती से लागू करने का निर्देश दे दिया है। डॉक्टर नितिन मदन, मदन कुलकर्णी ने कहा कि तंबाकू का सेवन जन स्वास्थ्य के लिए बड़े खतरों में से एक है। थूकना एक सार्वजनिक स्वास्थ्य खतरा है और संचारी रोग के फैलने का एक प्रमुख कारण है। तंबाकू सेवन करने वाले लोगों की प्रवृत्ति यहाँ वहाँ थूकने की होती है। थूकने के कारण कई गंभीर बीमारी यथा कोरोना इंसेफ्लाइटिस, यक्ष्मा, स्वाइन फ्लू आदि का संक्रमण फैलने की आशंका रहती है, इसलिए इस पर इस पर रोक लगाई गई है। खबर है मिड डे मील को बनाने पर मिलेगा अब और ज़्यादा पैसा, एक अप्रैल से ही लागू होंगी बड़ी दरें। लॉकडाउन के चलते स्कूल भले ही बंद है, लेकिन स्कूलों में बनने वाले मिड डे मील के लिए अब उन्हें प्रति बच्चे के हिसाब से ज़्यादा पैसा मिलेगा। सरकार ने मिड डे मील की कुकिंग कास्ट में औसतन करीब ग्यारह फीसद की बढ़ोतरी का फैसला लिया है, जो एक अप्रैल से ही प्रभावी होगा। पिछले सालों के मुकाबले कुकिंग कॉस्ट में यह बड़ी बढ़ोतरी है। मानव संसाधन विकास मंत्रालय ने इसे लेकर आदेश भी जारी कर दिया है।
इसके तहत स्कूलों में प्राइमरी स्तर पर पढ़ने वाले प्रत्येक बच्चे के लिए अब हर दिन के हिसाब से चार रुपये संतानवे पैसे मिलेंगे, जबकि अपर प्राइमरी के प्रत्येक बच्चों के लिए हर दिन सात रुपये पैंतालीस पैसे मिलेंगे। इससे पहले प्राइमरी के प्रति बच्चे के लिए यह राशि चार रुपये अड़तालीस पैसे थी, जबकि अपर प्राइमरी के लिए छः रुपये इकहत्तर पैसे थी। कोरोना संकट के बीच कुकिंग कॉस्ट में की गई इस बढ़ोतरी को काफ़ी अहम माना जा रहा है, क्योंकि जब स्कूलों के बंद होने से वहां मिड डे मील तैयार नहीं हो रहा है, ऐसे में ज़्यादातर राज्यों की ओर से बच्चों को कुकिंग कास्ट के साथ राशन उपलब्ध कराया जा रहा है। इसके चलते अब उन्हें कुकिंग कास्ट का ज़्यादा पैसा मिलेगा। खबर है झारखंड में 27 अप्रैल तक आंधी, बारिश और वज्रपात की चेतावनी, जाने अपने शहर का हाल। दोस्तों, तेज आंधी के साथ बारिश का दौर फिर से झारखंड के कई इलाकों में शुरू हो गया है। सोमवार को देर रात भारी बारिश और वज्रपात के बाद मंगलवार को भी राजधानी रांची, जमशेदपुर, लोहरदगा समेत कई शहरों में जमकर वर्षा हुई। मौसम विभाग के पूर्वानुमान पर भरोसा करें तो यह सिलसिला बुधवार से अगले एक हफ्ते तक चलता रहेगा। झारखंड के अलग अलग हिस्सों में 27 अप्रैल तक लगभग रोज तेज हवाएं, आंधी, वज्रपात और बारिश के साथ ओले गिरने की संभावना बनी हुई है। पिछले 24 घंटे की बात करें तो सिमडेगा के कोलेबिरा में सर्वाधिक बारिश रिकॉर्ड की गई। यहां 50 मिलीमीटर तक वर्षापात दर्ज किया गया है। चांडिल में भी 40 मिलीमीटर बारिश दर्ज हुई है। चाईबासा, जमशेदपुर, घाटशिला के अलावा पाकुड़, कुरडेग और तोरपा आदि इलाके में भी रुक रुक कर देर तक बारिश होते रही। खबर है स्वास्थ्य कर्मियों पर हमला बर्दाश्त नहीं, जुर्माने के साथ सात साल की सजा का प्रावधान, केंद्र का बड़ा ऐलान। तमाम अनुरोध और एडवाइजरी के बावजूद स्वास्थ्य कर्मियों पर हो रहे हमलों को रोकने के लिए केंद्र सरकार ने इसे गैर जमानती अपराध की श्रेणी में डाल दिया है। साथ ही स्वास्थ्य कर्मियों पर हमले के आरोपियों को पांच लाख रुपए तक जुर्माना और सात साल तक की सजा हो सकती है। यही नहीं, हमले में स्वास्थ्य कर्मी के वाहन व निजी संपत्ति के नुकसान होने की स्थिति में आरोपी से नुकसान की दोगुनी राशि वसूल की जाएगी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में हुई कैबिनेट की बैठक में 123 साल पुराने महामारी बीमारी कानून में इन संशोधनों के लिए अध्यादेश को हरी झंडी दे दी गई। दरअसल देश के विभिन्न भागों में हो रहे हमलों को लेकर स्वास्थ्य कर्मियों के मनोबल पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ रहा था और इंडियन मेडिकल एसोसिएशन ने इसके सांकेतिक विरोध का भी आह्वान किया था। स्वास्थ्य कर्मियों को भरोसा दिलाने और कोरोना के खिलाफ जंग के दौरान उनके मनोबल को बनाए रखने के लिए बुधवार को गृहमंत्री अमित शाह और स्वास्थ्य मंत्री हर्षवर्धन ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए आईएमए और स्वास्थ्य कर्मियों के अन्य संगठनों के प्रतिनिधियों के साथ बात की। तो दोस्तों, ये था अब तक की बड़ी खबर, breaking news, मुख्य समाचार और झारखंड की ताज़ा खबरों की सुर्खियां। तो दोस्तों, आपसे अनुरोध है कि इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों को इस वीडियो को शेयर कर दें और बेल के आइकन को दबाएं ताकि हमारे आने वाले सभी breaking news की वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके।
और अब इजाज़त दें, नमस्कार।